नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मज़ेदार लहसुनी तड़के वाली पंजाबी कढ़ी की स्वादिष्ट रेसिपी। तो ये लहसुन वाली तड़के वाली कढ़ी जब आप खाएंगे तो आपको बहुत ही आनंद आएगा और बहुत ही थोड़े से सामान से, आपके घर के सामान से ही ये पंजाबी कढ़ी तैयार होगी और आपके सभी घर वाले बहुत खुश होंगे। मज़ेदार लहसुन के तड़के वाली ये पकौड़ों वाली कढ़ी जब बनेगी आपके घर में, पूरे घर में इसकी खुशबू आएगी और खाने में ये इतनी स्वादिष्ट है कि आपके घर वाले एक की जगह चार रोटी ज़रूर खाएंगे। तो एक बार आइए मैं आपको बताती हूँ ये पंजाबी कढ़ी कैसे बनती है। आप देख सकते हैं कि ये पंजाबी कढ़ी कितनी अच्छी दिख रही है और ऊपर से इसमें धनिया भी मैंने डाला है। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ ये दो बड़े चम्मच बेसन और इसी के साथ मैं इसके अंदर हरी मिर्च, लहसुन अदरक का पेस्ट और बारीक कटे हुए आलू प्याज डाल रही हूँ। और मैंने डाले नमक, हल्दी, मिर्च, गरम मसाला, पिसा हुआ धनिया, अनारदाना, चाट मसाला। सबसे पहले मैं बना रही हूँ पकोड़े और यहाँ पर मैंने कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया और थोड़ा सा पानी डालकर एक गाढ़ा घोल बना लिया सब्जी और बेसन का। सब्जी सिर्फ आलू प्याज है इसके अंदर, लहसुन अदरक का पेस्ट है, धनिया है। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स किया और हरी मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल लें। और यहाँ पर मैंने तेल गरम करके छोटे-छोटे पकोड़े तल लिए हैं, ये आप सभी जानते हैं, इंडियंस तो पकोड़े बनाना बहुत अच्छे से जानते हैं। और इस तरह से ये छोटे-छोटे पकोड़े मैंने उलट पलट कर लाइट ब्राउन होने तक इन्हें तल लिया है। और ये देखिए हमारे पकोड़े हो गए रेडी, क्रिस्पी क्रंची। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ तेज़ पत्ता, दालचीनी, जीरा, हींग, मोटी इलायची और लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया मैंने और अच्छी तरह से लाइट ब्राउन होने तक लहसुन अदरक को भूना। और यहाँ पर मैं ले रही हूँ दही, यहाँ पर एक कप दही है, दो चम, बड़े चम्मच इसमें बेसन डाला और फिर मैंने डाला दो कप पानी और इसे मिक्सी में चला दिया। इधर आलू, प्याज, लहसुन अदरक के पेस्ट को अच्छी तरह से भूना और फिर उसमें डाले सूखे मसाले, लाल मिर्च, नमक, हल्दी, गरम मसाला और पिसा हुआ धनिया और सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिलाया। और ये डाल दी कसूरी मेथी, जिससे कि हमारी कढ़ी बनेगी बहुत ही स्वादिष्ट। तो अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिलाया, मिक्स किया और थोड़ा सा भूना ताकि आलू थोड़े से पक जाएं। और अब मैं ये डाल रही हूँ अचार का मसाला। आम के अचार के मसाले में सौंफ, कलौंजी, मेथी दाना सभी कुछ है और थोड़ा खट्टापन भी है। तो मैं ये कढ़ी में ज़रूर डालती हूँ, जिससे कि मेरी ये पंजाबी कढ़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो यहाँ पर मैंने दही, बेसन और पानी का घोल डाल दिया और इसी के साथ इसमें मैं डबल पानी डालती हूँ। जितना दही बेसन का घोल होता है उतना मैं डबल पानी इसके अंदर डालती हूँ। और फिर मैंने बॉईल कर लिया और ये बन गई मज़ेदार लहसुन के तड़के वाली। एक बार मेरे कहने पर ये लहसुन के तड़के वाली पंजाबी कढ़ी ज़रूर ट्राई करें। Thank you so much.